Hi friends, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं Tricky Technic. तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपना एक Blog कैसे बना सकते हैं, आप अपना Blogger पे एक Website कैसे बना सकते हैं। तो बड़ा ही सिंपल होने वाला है आज का वीडियो। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूं अपने एक ब्राउज़र पे। तो दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर इंटरेस्टिंग टॉपिक पे और टेक न्यूज़ और कई सारे अनबॉक्सिंग या रिव्यू के वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे। तो चलते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। तो आपको जिस Website की मदद लेनी है आज अपना Blog बनाने में या अपनी एक Blog Website बनाने में, तो उसका नाम है Blogger. दोस्तों Blogger है जो कि गूगल हमें प्रोवाइड कराता है। ये गूगल का एक प्लेटफॉर्म है जो कि हमें Blog करने के लिए कई सारे इंटरफेस प्रोवाइड कराता है हमें। यहाँ पर आपको एक डैशबोर्ड मिल जाता है जिसके थ्रू आप अपने Blog को या अपनी Blog Website को आराम से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं और अपने पोस्ट अपडेट कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं। सबसे पहले आपको Blogger Website को ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो क्रिएट your blog है इस पर क्लिक करना है। दोस्तों ध्यान रखिए, अगर आपकी गूगल की आईडी है तो ही आप इसे बना सकते हैं। और तो यहाँ पर आपको क्रिएट your blog पे जाना है। जैसे आप क्रिएट your blog पे करेंगे तो यहाँ पर आपको ये एक गूगल अकाउंट्स के पेज पे रीडायरेक्ट करेगा। तो आप यहाँ पर आईडी चूज़ कर सकते हैं, आपको किस आईडी के थ्रू आपका Blog क्रिएट करना है। तो मैं यहाँ पर अपनी ये एक आईडी सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद आपको यहाँ पर अगर आपकी आईडी साइन इन नहीं है तो आपको यहाँ पर पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं पासवर्ड भी एंटर कर देता हूँ। यहाँ पर Blogger कंफर्मेशन आ गई है, कंफर्म your profile. आपका डिस्प्ले में नेम क्या चलेगा, तो हम चाहते हैं कि डिस्प्ले में हमारा ये नाम चले। तो यहाँ पर जैसे कि उसका इंटरफेस कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जब आप फ्रेश आईडी से रजिस्टर या लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। हमारे हमने यहाँ पर कोई भी एक एक भी Blog नहीं बनाया है, इसलिए यहाँ पर न्यू Blog बनाने को कह रहा है। तो आपको यहाँ पर क्रिएट न्यू Blog पे जाना है। Blog पे जाने के बाद आपको यहाँ पर टाइटल लिखना है। टाइटल एक मेन चीज़ होती है किसी भी Blog की। तो टाइटल के अंदर आपका जो Blog है, मतलब आपका जो Blog है किस टॉपिक पे है, आपको उस हिसाब से टाइटल को चूज़ करना है या सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर बेसिक लिखेंगे, हम my first Blog, हमने यहाँ लिख दिया my first blog. अब इसका जो एड्रेस है वो हमें क्या लिखना है, ठीक है, एड्रेस हमें क्या लिखना है, तो एड्रेस हम लिखेंगे, जैसे इसका हम फर्स्ट वर्ड ले लेते हैं एम एफ और बी, हम लिख देते हैं यहाँ पर एम एफ बी। और यहाँ पर जो हमें यहाँ पर जो इसका पहले से डिफ़ॉल्ट Domain मिलता है blog spot .com, मतलब हम यहाँ पर अगर हमारी ये जो Blog को कोई भी ओपन करना चाहेगा तो उसमें होगा M F B dot blogspot dot com, तो जिससे कि हमारा Blog ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या कह रहा है, sorry this blog address is not available, यानी ये किसी ने ले लिया है। तो यहाँ पर हमने लिखा है M F B zero zero one dot blogspot dot com, तो यहाँ पर ये अवेलेबल है और यहाँ पर राइट का मार्क भी आ चुका है। और हमें यहाँ पर डिफ़ॉल्ट जो इसकी जो थीम है वही मिलेगी। अगर आप डिफ़ॉल्ट में से कोई थीम लेना चाहते हैं तो यहाँ पर ले सकते हैं। और मैं बताऊंगा कि आप इसमें कस्टम थीम भी कैसे अपलोड कर सकते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें आपने फिल कर दी, उसके बाद आपको Create Blog पे जाना है। जैसे आप Blog पे चले गए तो यहाँ पर जैसे कि Domain कह रहा है कि अगर आपको Domain चाहिए my first blog का तो आप यहाँ पर गूगल Domain से भी इसे खरीद सकते हैं। तो हमें गूगल से तो ख़रीदने नहीं है, इसका एक सेपरेट वीडियो हमारे चैनल पे है तो आप उसे देख सकते हैं। तो इसे हम क्रॉस कर देंगे और यहाँ पर जो हमारा Blog है रेडी हो चुका है। अगर आपको अपना Blog देखना है तो यहाँ पर जो व्यू Blog आ रहा है आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा। जैसे कि हमने जो टाइटल दिया था वो यहाँ पर मेंशन हो चुका है my first blog, और यहाँ पर जो my first blog के नाम से ये टाइटल भी आ चुका है। और यहाँ पर हमने कोई भी पोस्ट अभी अपलोड नहीं की है। यहाँ पे पावर्ड बाय Blogger और यहाँ पर इसके सब मेनूज और अपनी प्रोफाइल यहाँ पर आप, आप मतलब कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको इस थीम को कस्टमाइज़ करना है तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन हैं। अगर आपको एक नई पोस्ट करनी है तो न्यू पोस्ट में जाइए, ठीक है। अगर आपको अपनी मतलब जो स्टैटिक्स देखनी है तो आप इसमें जा सकते हैं। आपको कमेंट्स देखने हैं तो कमेंट्स में, अर्निंग, आपके पेज पे अगर पाँच हज़ार से ज़्यादा व्यू हो चुके हैं तो आप गूगल एडसेंस के लिए अप्रूवल कर सकते हैं, तो इससे कि आपको अप्रूवल मिल जाएगा। यहाँ पर पेजेस आप देख सकते हैं आपने कितने पेजेस बना रखे हैं। आपको जाना है लेआउट पे। जैसे ही आप लेआउट पे जाएंगे तो आपकी जो थीम है उसका एक लेआउट आपको मिल जाएगा कि साइड बार को एडिट करना है आपको, आपको सर्च टॉप को एडिट करना है, हेडर को एडिट करना है, किस चीज़ को आपको यहाँ पर एडिट करना है, गूगल की एडसेंस की एड ऐड का जो मतलब H T M L code होता है उसे हटाना है नहीं हटाना। तो ये इस वीडियो के अंदर अगर मैं आपको ये सारी चीज़ें बताने लग जाऊं तो ये वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। अगर आपको ये सारी चीज़ों को भी सीखना है कि कैसे एच टी एम एल के अंदर इसको एडिट किया जाता है, कैसे आप पूरे थीम को कस्टमाइज़ किया जाता है या कस्टम थीम को कैसे अपलोड किया जाता है अपने Blog पे, तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका एक सेपरेट वीडियो आपको बना के दे दूंगा। और आप ये भी बता सकते हैं कि आपको उसका एक पूरा वीडियो चाहिए या आप आपको उस वीडियो को पार्ट के अंदर चाहिए, जैसे part one, part two, part three, ये आसान भी रहता है।
तो ठीक है दोस्तों, और मैं कहना चाहूँगा कि हमारी Tricky Technic Website है, आपको वहाँ पर भी Blogger से रिलेटेड टेम्पलेट्स मिल जाएंगे। आप जैसे ही यहाँ पर जाएंगे Blogger टेम्पलेट्स के अंदर एक सेक्शन बनाया हुआ है हमने, तो इसके अंदर कई सारे प्री डिफाइंड हमने Blogger के टेम्पलेट्स यहाँ पर अपलोड करे हुए हैं, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको आप ढूंढने जाएंगे तो आपको कई सारे मिलेंगे जिस Blogger के टेम्पलेट्स, लेकिन आपको उसमें से पसंद करने में टाइम लग जाएगा। लेकिन हमने यहाँ पर सिलेक्ट करे हुए टेम्पलेट्स यहाँ पे अपलोड किए हैं, जिससे कि आपको आसानी हो जाएगी। तो अगर आपको यहाँ से ये टेम्पलेट्स डाउनलोड करने हैं तो डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर कई सारे सॉफ्टवेयर भी हमने प्रोवाइड कराए हुए हैं। तो आप इस Website को विजिट करिए और बताइए कि Website कैसी है और कैसी नहीं है। और हमको यहाँ पर गूगल एडसेंस का अप्रूवल भी मिल चुका है। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत।